Square root of 80 using long division method कैसे फाइंड करें, बहुत आसान है। देखिए इस मेथड से पहले हम एक छोटी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। देखिए अंडर रूट अस्सी है तो हम 80 को क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर इसके प्राइम फैक्टर करेंगे तो आपके पास मिलेगा 80 के प्राइम फैक्टर करने पर दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर मल्टीप्लाई पाँच मिलेगा। यानी यहाँ पे जो संख्या हम जानते हैं अंडरूट में स्क्वायर की होती है वो आपकी अंडरूट से बाहर आ जाती है। देखिए यहाँ पे पाँच का कोई स्क्वायर नहीं तो ये तो आपका अंडरूट में रहेगा, यानी चार अंडरूट पाँच आ जाता है। अंडरूट पाँच की वैल्यू रखेंगे, चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं। और long division method से कैसे करते हैं उसको समझिए। यह आपका दो डिजिट का नंबर, इसको डायरेक्ट बाहर ले लीजिएगा। चलो बाहर ले लिया। अब देखो मैं इसके लिए ट्रायल करता हूँ संख्याओं का। सात आठ मल्टीप्लाई आठ आपका कितना होता है, चौंसठ होता है, जो कि देखो यहाँ पर क्या है, इससे कम है। यहाँ पे हम क्या ध्यान रखते हैं, ऐसी संख्या लेते हैं जिसका खुद के साथ मल्टीप्लाई करने पर या तो यह आना चाहिए या इससे जस्ट कम आना चाहिए। ओके, अब मैं चेक करता हूँ नौ मल्टीप्लाई नौ के लिए कितना आ रहा है, इक्यासी आ रहा है। देखो ये आपका इससे बड़ा आ गया, तो मैं आठ को लॉक कर दूंगा। आठ को लॉक करने का ये आपका पहला स्टेप है। सेकंड स्टेप, इसको व्यवस्थित करना है, कुछ इस प्रकार से व्यवस्थित करेंगे। इसका जो मल्टीप्लाई है इसको यहाँ लिखेंगे, एक बार ऊपर लिख देंगे। तीसरा स्टेप देखिए, इसको माइनस करेंगे, इसको प्लस करेंगे। यहाँ पे माइनस करते हैं तो दोस्तों आपका पास सोलह निकल कर आ रहा है। ओके, अब देखिए यहाँ पर आगे कोई भी आपके पास कुछ भी नहीं है जिसको इसके आगे लिखें और आगे प्रोसेस करें। तो ऐसी कंडीशन में हम अपना पॉइंट लगाते हैं और इसके पीछे दो ज़ीरो लगा देते हैं। अब यहाँ पे कितना बना हुआ है दोस्तों, आपका सोलह सौ बना हुआ है। ओके, अब मैं यह जो सोलह इसके पीछे ऐसी कौन सी संख्या लूँ उसका मल्टीप्लाई करूँ कि एग्जैक्ट आपका ये आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर ये आपका सोलह का कितना सौ गुणा है। ऐसी कंडीशन में आप क्या करते हैं, यहाँ पर इसके पीछे नौ ले लेते हैं। देखिए हाईएस्ट, हाईएस्ट कहाँ कहाँ तक ले सकते हैं, नौ तक ले सकते हैं। इसके पीछे जीरो से नौ तक की रेंज में आप कोई भी इसके पीछे लेते हैं और चेक करते हैं कि मल्टीप्लाई करने पर जो रिजल्ट आ रहा है वो या तो ये होना चाहिए, इससे जस्ट कम होना चाहिए। वही सेम तरीका जो लोग करने का तरीका रहता ना, यानी हम ऐसा ट्रायल करेंगे जिसका मल्टीप्लाई देखो जस्ट कम आ रहा है उसको लो करेंगे। यहाँ पे भी वो सेम ही तरीका रहता है। तो यहाँ पर देखिए मैं नौ को लेता हूँ, चेक करता हूँ कि मल्टीप्लाई करने पर क्या रिजल्ट आता है। देखिए मैंने नौ का जब मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपका इक्यासी आ जाता है और यहाँ पे आठ जाता है, नौ संग चौपन, चौपन आठ आपका बासठ, छः कैरी चला गया, नौ छः कितना पंद्रह आ गया। ठीक है, यानी आपका देखिए जो हाईएस्ट मैं ले सकता हूँ उसको जब लिया तो यहाँ पे इससे देखिए कम आया है, जस्ट कम आया। ये सोलह सौ है और ये कितना पंद्रह सौ है। तो किसको लिया, नौ को। जिसको लेता हूँ उसको एक बार यहाँ लिखता हूँ। अगला स्टेप क्या करना है, माइनस करना है। जब मैं माइनस करता हूँ तो यहाँ दोस्तों कितना निकल कर आया आपका, नौ निकल कर आया है, यहाँ सात निकल कर आया है। ओके, अब इसको मुझे क्या करना है, प्लस करना है, तो यहाँ पर आपका 178 आ गया। देखिए पॉइंट लगा रखा है तो जो घटाने पर आएगा उसके तुरंत बाद मैं क्या लगा दूंगा, मेरे दो जीरो लगा दूंगा। ओके, अब यहाँ पर मेरा नया संख्या क्या बन गया, देखिए सात हज़ार नौ सौ बन गया। यहाँ पे कितना है मेरा, इसको ध्यान से देखिए, यदि इसके पीछे मैं ऐसे ट्रायल कीजिए, देखिए यहाँ पे आइडिया लगाइए, एक लेता हूँ तो ये आपका अप्रोक्सीमेट 1800 बनता है। और देखिए 1800 को मैं जब चार बार गुणा करता हूँ तो बहत्तर सौ आता है। यानी इसके पीछे ऐसे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको चार लेना पड़ेगा, पाँच लेंगे तो इससे बढ़ाएगा, चेक कर सकते हैं, ठीक है। और आपको यदि ऐसे आइडिया नहीं लग रहा है डायरेक्ट स्टार्टिंग में, तो आप क्या करें, फिर दो चार संख्याओं को लीजिए, ट्रायल कीजिए। ट्रायल करने का आधार रखिए, यहाँ पे इसका पहला डिजिट लो, इसका पहला डिजिट लो, यह देखो इसका लगभग कितना है आपका सात गुणा है। या ऐसा ले लो, यहाँ पे इसको ले लो, इसको ले लो, सत्रह चौंतीस, और चौंतीस का जब हम डबल करते हैं तो आपका कितना अड़सठ आता है, यानी अप्रोक्सीमेट। और, और देखिए सत्रह का ऐसे लीजिए, ऐसा समझिए, सत्रह को देखिए यहाँ पे मल्टीप्लाई करके चेक कीजिए और इसके साथ तुलना करते रहिए। सत्रह को देखिए मैं पाँच से गुणा करता हूँ, यहाँ पे आपका पिचासी आ जाता है। सत्रह को मैं चार से गुणा करता हूँ, सात चौक अट्ठाईस, कितना अड़सठ आ रहा है। देखो ये पिचासी जो यहाँ वन सॉरी यहाँ सेवेंटी नाइन से क्या है बड़ा है, तो मैं इसको लूँगा, ठीक है, चार को। ऐसे जो आप चेक करके अपने डायरेक्ट रिजल्ट पर पहुंच सकते हैं, यानी आपकी कैलकुलेशन का टाइम बचेगा। किसको लिया दोस्तों, चार को लिया। चार को लेने पर आपका मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ रहा है, यहाँ सोलह आ गया, बत्तीस एक तैंतीस आ गया, तीन चला गया, अट्ठाईस तीन इकतीस आ गया, तीन चला गया, ये आपका सात, ठीक है। अब आगे वही आपका माइनस करेंगे, यहाँ पे प्लस करेंगे, ये सेम टू सेम स्टेप आपको रिपीट होते रहेंगे। तो यहाँ पर मेरा अंडूट अस्सी का अप्रोक्सीमेट वैल्यू कितना निकल कर आया, एट पॉइंट नाइन फोर निकल कर आया है। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।